दोस्तों, यदि आप केवल 10वीं पास है या 12वीं पास है या स्नातक पास है तो आप सभी के लिए अक्टूबर महीने की मैं आपको सात बम्पर भर्ती के बारे में बता रहा हूँ, जिसमें बहुत सारे ऐसे भर्ती आवेदन प्रक्रिया भी शुरू हो चुके हैं। बहुत सारे भर्ती को लेकर आवेदन प्रक्रिया अक्टूबर महीने से शुरू होगी। कुल मिलाकर अगर सभी भर्ती को मिलाया जाए तो चौंसठ हजार से भी अधिक पदों पर यह भर्ती होगी। अलग अलग पद है, अलग अलग एज है, क्वालिफिकेशन अलग अलग है। मैं सभी जानकारी बताऊंगा, जैसे कौन से डिपार्टमेंट में भर्ती है, उस भर्ती के फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपकी उम्र क्या होगी, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, एप्लीकेशन फ़ी क्या देने होंगे, सभी जानकारी मैं बिल्कुल शॉर्ट कट में आपको बताऊंगा, जिससे आपको पूरी जानकारी सही और सटीक ढंग से समझ में आ पाए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक शेयर जरूर कीजिए और चाहते हैं इस प्रकार की लगातार अपडेट आपको मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी इस प्रकार की जो भी अपडेट है आपको मिलता रहेगा। फिलहाल मैं आपको सभी भर्ती के बारे में जानकारी देता हूं। देखिए, लिस्ट में सबसे नंबर वन जो भर्ती है बिहार बिजली विभाग में आप सभी की भर्ती होने जा रही है, जो अप्रॉक्स चार हज़ार सोलह पदों पर होगी, क्योंकि ये भर्ती पूर्व में भी हुई थी। जो कैंडिडेट पूर्व में अप्लाई कर दिए थे उनको अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। इस पोर्टल को री ओपन किया जा रहा है अक्टूबर महीने से। एक अक्टूबर से इसके लिए आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट होंगे, पंद्रह अक्टूबर तक आवेदन प्रक्रिया चलेंगे। आप लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बता दें, इस भर्ती के लिए आपकी जो एज होगी, इसमें कई प्रकार के पद है, जैसे 10वीं लेवल के भी पद है, इसके अलावा डिप्लोमा ग्रेजुएशन लेवल का भी पद है। तो अलग अलग पद के लिए एज अलग अलग है। जैसे टेंथ लेवल के जो पद है उसमें आपको 18 से सैंतीस वर्ष रखा गया है और एज में रिलैक्सेशन मिलेंगे। ओबीसी को तीन साल, मतलब कि आपका चालीस साल हो जाएगा, एस सी एस टी को यहाँ पर पाँच साल यानी बयालीस साल तक होगा। वही कुछ पद ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन लेवल पे हैं, जिसमें इक्कीस साल से सैंतीस साल एज होगा, इसमें भी एज में आपको रिलैक्सेशन आपको देखने को मिलेगा। बाकी इस पद के लिए क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो एक पद ऐसा है जैसे टेक्निकल ग्रेड थ्री का है, सबसे अधिक भर्ती उसी में है जिसमें 10वीं और आईटीआई आपका हो, होना चाहिए। उसके अलावा बहुत सारे पद ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन लेवल डिप्लोमा लेवल पे है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मैं एक तारीख को इसके लिए डिटेल वीडियो लेकर आऊँगा कि इसका फॉर्म कैसे भरना है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखेंगे तो वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। बता दें इसका एप्लीकेशन फ़ी, तो एप्लीकेशन फ़ी काफ़ी अधिक है, जैसे जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस को पंद्रह सौ है, वही एससी एसटी वाले जो भी कैंडिडेट है इनको एक सौ पच्चीस रुपये देने की आवश्यकता होगी। अब इन सब भर्ती के ऊपर में मैंने डिटेल में भी वीडियो बनाया है और वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलेगा और डिटेल जानकारी हमारे website online update S T M dot in पर आएंगे तो पूरी डिटेल जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी, जिसको आप देख सकते हैं कि कहाँ कितनी पद है, किसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है। आप एक बार आकर वीडियो को भी देख सकते हैं और सारी जानकारी को रीड आउट भी कर सकते हैं। बात करते हैं नंबर टू पे जो भर्ती है रेलवे में, ये बम्पर भर्ती होगी, ग्रुप डी स्तर की भर्ती है, यानी रेलवे ग्रुप डी की भर्ती होने वाली है। डिपार्टमेंट आरआरबी यानी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा ये भर्ती निकाली जाएगी। अप्रॉक्स ये भर्ती जो होगी ये करीबन चालीस हजार से भी अधिक सीटों पर आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का मौका मिलेगा।
हो सकता है ये भर्ती इंक्रीज भी हो, क्योंकि पिछले बार जब भर्ती आई थी करीब 2018-19 के करीब में, तो उस समय भर्ती काफ़ी अच्छी खासी सीटों पर थी। अभी भी इसमें सीटें एक लाख से भी अधिक सीटें खाली, लेकिन आपने देखा होगा कि रेलवे में जो भर्ती आई थी एलपी का, तो उसमें शुरुआत में क्या था कि कम पद ही आए थे, बाद में जाकर वैकेंसी इंक्रीज हुई है। तो ऐसे भी इसमें भी हो सकता है कि अभी जो भर्ती है चालीस हज़ार में पदों पर देखने को मिलेगा, आगे चलकर ये भर्ती आपको बढ़ाई भी जा सकती है। ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन आया है उस डेट लाइन के अकॉर्डिंग, डेट नहीं बताया है, लेकिन अक्टूबर लास्ट वीक से इसका ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट कर दिए जाएंगे। लास्ट डेट की बात की जाए तो एक महीने के लिए पोर्टल खुलेंगे, तो लास्ट वीक से स्टार्ट होंगे तो नवंबर लास्ट वीक तक चलेंगे। बाकी जैसे ही अप्लाई का लिंक एक्टिव होगा, मैं डिटेल वीडियो हम अपने यूट्यूब चैनल पर ही आपको बनाकर उपलब्ध करवाएंगे, जिसको आप जरूर देखिएगा। इसमें एज आपकी 18 साल से सैंतीस साल होगी, रिलैक्सेशन मिलेंगे ओबीसी को तीन साल, एससी एसटी को पाँच साल, मतलब ओबीसी वाले चालीस साल अधिकतम हो जाएगा और एससी एसटी को बयालीस साल वालों को भी मौका मिलेगा। इसमें दो प्रकार के कैंडिडेट को मौका मिलेगा, एक तो साधारण जो 10वीं किए होंगे उनको भी कुछ पद, ज़्यादा पद तो नहीं मिलेगा, लेकिन कुछ पद 10वीं वालों के लिए होगा, और बाकी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे जो 10वीं के साथ आईटीआई किए हैं, इन कैंडिडेट के लिए भी पद इसमें होने वाले हैं। बाकी एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस को जो है यहाँ पर 500 लगता है। इसमें जैसे ही आप इसका स्टेज वन यानी सीबीटी वन देते हैं तो चार सौ रुपये आपको जो है इसमें रिफंड कर दिए जाते हैं। एससी एसटी के अगर कोई कैंडिडेट होंगे, कोई फीमेल कैंडिडेट होंगे, इनको अढ़ाई सौ लगेगा, लेकिन स्टेज वन जैसे ही आप देंगे तो ये अढ़ाई सौ का अढ़ाई सौ भी आपको रिफंड कर दिए जाते हैं। जब फॉर्म अप्लाई करेंगे उस समय आपकी बैंक की डिटेल मांगी जाएगी, आप अपना ही डिटेल दीजिएगा। अगला भर्ती की बात की जाए तो बीपीएससी सत्तरवीं का जो है फॉर्म फिलअप की प्रक्रिया स्टार्ट हुए हैं। बीपीएससी डिपार्टमेंट का नाम बीपीएससी है। भर्ती की बात की जाए तो उन्नीस सौ उनतीस सीटों पर वैकेंसी ऑलरेडी स्टार्ट कर दिए गए हैं। ऑनलाइन अप्लाई इसका चल रहा है और छब्बीस नौ दो हज़ार चौबीस यानी छब्बीस सितंबर से स्टार्ट है। लास्ट डेट 18 अक्टूबर 2024 तक रखे गए हैं। ये जिसमें वेरियस पोस्ट है तो हर पोस्ट के लिए अलग अलग है। जैसे बहुत सारे पोस्ट में 20 साल भी मिनिमम एज है, बहुत में 21 साल और बहुत में 22 साल, अधिकतम सैंतीस साल है। एज में रिलैक्सेशन ओबीसी को तीन साल, एससी एसटी को पाँच साल मिलेंगे। पद की बात की जाए तो ये ग्रेजुएशन लेवल की पद है। ग्रेजुएशन जो किए हैं आप इसके लिए अप्लाई जरूर कीजिए। अप्लाई का वीडियो मैंने ऑलरेडी चैनल पर बनाया है, आप उससे जाकर चैनल के लोगो पे क्लिक कर कर वीडियो वाले सेक्शन में जाकर देखिएगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए तो जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस को छः सौ रुपये है, एससी एसटी को डेढ़ सौ रुपये इसमें आपको देने की आवश्यकता होगी। अब बात करें अगली भर्ती की ओर, तो अगली भर्ती आपके यहाँ रेलवे में अभी चल रही है एनटीपीसी के पदों पर, जिसमें दो प्रकार के कैंडिडेट को मौका दिया गया है। एक एनटीपीसी में इंटर लेवल की वैकेंसी चल रही है, जिसमें वैकेंसी की बात की जाए तो चौंतीस सीटें रखी गई है। 21 सितंबर से ऑनलाइन स्टार्ट किए गए हैं। लास्ट डेट की बात की जाए तो 20 अक्टूबर 2024 तक इसका आवेदन चलेंगे। इसमें एज की बात की जाए तो 18 से लेकर आपके 33 साल रखे गए हैं। एज में रिलैक्सेशन भी आपको दिए गए हैं। क्वालिफिकेशन सिर्फ 12वीं पास होंगे और एक पद इसमें टाइपिंग वाला भी है, तो 12वीं के साथ अगर आपने टाइपिंग किया है तो टाइपिस्ट वाले पद के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी आपको 500 लगेंगे, जिसमें 400 रुपये रिफंड होंगे। एस सी एस टी को जो है अढ़ाई सौ रुपये लगेंगे, अढ़ाई सौ का अढ़ाई सौ भी रिफंड आपके हो जाएंगे जैसे सी बी टी वन आप देते हैं। बात करें अगले भर्ती की ओर तो अगला भर्ती रेलवे में एनटीपीसी ग्रेजुएशन लेवल पे है, जो अच्छी भर्ती है। करीबन जो है इक्यासी सौ तेरह पदों पर ये भर्ती है, जिसके लिए ऑनलाइन स्टार्ट है, जो कि 14 सितंबर 2024 से ही शुरू की गई है। 13 अक्टूबर तक आप आवेदन करेंगे। 18 से 33 साल एज है, बाकी रिलैक्सेशन आपको भी मिलेंगे। और एप्लीकेशन फ़ी की बात की जाए, जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस को 500, एससी एसटी को 250, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए पास आउट, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगली भर्ती की बात की जाए तो अगला भर्ती आपका नाबार्ड में होने वाले हैं, ऑफिस अटेंडेंट के पदों पर, यानी ऑफिस लेवल का ही ये पद है और शानदार भर्ती है, 10वीं लेवल की ये पद है। तो अगर आप 10वीं पास है, अच्छी सैलरी है इसमें, आप जरूर अप्लाई कीजिएगा। इसका अप्लाई की प्रक्रिया जो है 2 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। 108 सीटों पर भर्ती होगी। 21 अक्टूबर तक आप आवेदन कर सकते हैं। 18 से 30 साल एज होंगे, रिलैक्सेशन भी आपको दिए जाएंगे। 10वीं सिर्फ होगा, 10वीं के बाद कुछ भी नहीं मांगा गया है, तो आप इसमें अगर 10वीं पास है तो अप्लाई कीजिएगा। Application fee general OBC WS को 450, एससी एसटी को 50 रुपये देने की आवश्यकता होगी। अगला जो भर्ती है ये सिर्फ बिहार के कैंडिडेट के लिए होने वाले बिहार विद्यालय सहायक की भर्ती है। हर जिला का इसका जिला वाइज नोटिफिकेशन आ चुका है, कहाँ कितनी भर्ती है। मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर में डिटेल वीडियो बनाया है। ये खासकर इसलिए मैंने बताया कि बिहार के लोगों के लिए, क्योंकि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस पर अप्लाई नहीं करेंगे। जिस जिले की भर्ती होगी उस जिला के लोग ही अप्लाई करेंगे, उनको निवास प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने की जरूरत होगी। चौंसठ सौ इक्कीस पदों पर भर्ती होगी। अक्टूबर महीने से अप्लाई प्रक्रिया स्टार्ट होंगे, नवंबर महीने तक आवेदन चलेंगे। 18 से सैंतीस साल एज होगा। रिलैक्सेशन ओबीसी को 3 साल, एससी एसटी को एज में 5 साल की छूट मिलेगी। क्वालिफिकेशन 12वीं होनी चाहिए और इसमें और भी आ, मांगे जाएंगे तो टाइपिंग मांगे जाएंगे। तो जो लोग 12वीं पास है टाइपिंग जरूर सीखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें है। हर वैकेंसी में टाइपिंग कंप्यूटर के ज्ञान मांगती है, तो ये जरूर रखिए। सॉरी, इसमें एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर बताई गई है, इसको आप अभी नहीं मानिए क्योंकि अभी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, तो एप्लीकेशन फ़ी अभी इसके बारे में जानकारी नहीं दी गई है। तो ये कुछ भर्ती था। कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो ये सभी भर्ती चौंसठ हजार से भी अधिक सीटों पर होने वाली है और बहुत सारी भर्ती ऑलरेडी चल रही है जो कि अक्टूबर महीने तक चलेगी। आप जिसके लिए भी एलिजिबल है आप अप्लाई कीजिएगा। बाकी कहेंगे अप्लाई करना कहाँ से है, तो आप गूगल में Online update STM लिखेंगे, ये Website मिलेगा। लेटेस्ट जॉब में सारा लिंक आपको मिलेगा, जैसे बीपीएससी सत्तरवीं का लिंक यहाँ पर है। रेलवे में जो भर्ती एनटीपीसी की इंटर लेवल वाला है, ग्रेजुएशन लेवल वाला है। इसके अलावा एसएससी जीडी में भर्ती आपकी चल रही है, उसकी अपडेट है। नाबार्ड का है। इसके अलावा टेक्नीशियन का भर्ती जो है रीओपन हो रहा है, इसको मैंने छोड़ ही दिया, तो ये भी चौदह हज़ार दो सौ अंठानवे पदों पर भर्ती है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन रीओपन किया जा रहा है। ये दो अक्टूबर से हो रहा है, तो इसको अगर आप मिलाएंगे तो ये भर्ती आपकी अप्रॉक्स अस्सी हज़ार के करीब में चला जाएगा। तो ये भी भर्ती के लिए ओपन हो रहे हैं। तो आप एक बार आएंगे ना वेबसाइट पर, तो मैंने हर भर्ती के बारे में यहाँ पर जानकारी दिया है, लिंक दिया है, आप यहाँ से अप्लाई करेंगे। बाकी मैं लगातार आपको अपडेट देता भी आ रहा हूँ, चैनल पर जाएंगे तो मल्टीपल वीडियो मिलेंगे। जैसे अभी आरपीएफ का एप्लीकेशन स्टेटस आया है, अभी आंगनबाड़ी में भर्ती यूपी स्टेट में निकली है उसके बारे में मैंने बताया है, विधान परिषद का एग्जाम डेट आया है, शिक्षा विभाग में भर्ती चल रही है बिहार वालों के लिए, कई सारे हैं। जैसे नाबार्ड के बारे में अगर जानना है तो इस वीडियो को देखिए, टेक्नीशियन का जो भर्ती दोबारा शुरू हो रही है उसके बारे में बताया है। तो आप एक बार आएंगे तो चैनल पर सभी वीडियो ऑलमोस्ट आपको मिल जाएंगे, जिसको देखकर आप अपनी जो डाउट कन्फ्यूजन है उसको दूर कर सकते हैं। ऐसा अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।